प्रसून एग्रोप हर खरीदारी पर पाई निश्च तो फार और साइज और क्वालिटी भी अच्छे बनके आ रही है तो अक्सर आप जो भी किसान भाई है वह कश्मीरी बीज लगा रहे हैं पर मैं साथ ही था किसान भाईयों को बताना चाहूँगा कि जब भी आप कश्मीरी बीज को लगाएं ठीक है कश्मीरी बीज देखने में अब देखें और आप देखी सकते हैं भी मेरे हाथ में है यह जड़ के साथ आता है रूप के साथ आता है तो जब अभी जो भी जो वह विलकुल आप देखेंगे कि फुल ड्राइए 99 परसेंट आपका ड्राइए यह सीड जो है जो भी हमारे पास जो अपलब्द है यहां प परसेंट से उपर ड्राइए हो तभी बीज को ले और साथ ही साथ मैं किसान भाईयों को यह भी बताना चाहूँगा कि इसको आप जब भी आप रखें तो इसको थोड़ा खुला या कम टैकिंग में रखें ताकि इसमें एरेशन प्रॉपर होती है और साथ ही साथ जब आप इस बीज को लगाएं तो बीज का उक्चार बहुत ज़रूरी है तो बीज के उक्चार के लिए आप पैकेज और प्रैक्टिस में भी कही चीज़ें देख सकते हैं पर एक मेरी परसनल राय रहेगी कि आप देविस्टिन के गोल में इसको एसीड को चाया में कुछ टाइन के लिए रखें और उसके बाद इसकी विजाई करें यह थाइपनेट मेथाईल है डो तिन कैमिकल्स और आते हैं फंजी साइड आते हैं जिससे कि आप इस बीज का उप्चार बड़े अच्छे से कर सकते हैं और यह इस समय बहुत जो इसका प्राइज समय है किसान भाईयों व बेच रहे हो वो लगवग लगवग सो एकसो दस रुबे तक भीक रहा है तो उसके एवज में इस समय सीड काफी सस्ता है पर मुझे पूरी उमीद है कि यह बीज महगा होगा तो जो किसान भाई बीज लेना चाहते हैं वो समय पे बीज लेने क्यूंकि समय पे बीज लेके आपका काफी पैसा बच सकता है काफी मुनाफ़ा आपको हो सकता है और बीज के उक्चार के संदर्म मैंने आपको बताई दिया है तो कश्मीरी बीज अगर आपको लेना हो तो पार्थ कार्लिक सीड कंपनी राम बाग अखाणा वजार कुलू फॉन नमबर 98162322222 पे संपर मतलब इसमें फ्रोसत बीजाहिक इसमें उसका साइज का भी ध्यान रखे राउंड 5 cm के असपास का यह है आपका 5 more than 5 cm है साइज भी इसका काफी अच्छा है तो यह कॉलिटी सीड है कश्मीरी कार्लिक तो अगर आप इसको लेना चाहें तो आप संपर्क कर सकते हैं